न्यू थार SUV अब पहले के मुकाबले ज़्यादा महगी हो चुकी है महिंदरा ने न्यू थार SUV की कीमत को 20,000 रुपीज से 40,000 रुपीज तक बढ़ाया है ये 2020 महिंदरा थार की ओल्ड और न्यू प्राइसेज हैं महिंदरा ने थार SUV के AX variant को discontinue कर दिया है फिलाल जो variants मौझूद हैं वो AXO और LX variants है AXO के petrol manual convertible top पर 20,000 रुपीज के प्राइस को इंक्रीज किया गया है इसके बाद AXO के diesel manual convertible top पर भी आपको 20,000 रुपीज का प्राइस इंक्रीज देखने को मिलेगा AXO के diesel manual hard top पर भी 30,000 रुपीज तक ही बढ़ी है AX के बाद LX variants पर भी 30,000 रुपीज से 40,000 रुपीज के प्राइस को इंक्रीज किया गया है LX petrol manual hard top और LX diesel manual convertible top इन दोनों वहरेज कीमत को 30,000 रुपीज तक बढ़ाया गया है इसके बाद LX के सारे automatic variants पर आपको 40,000 रुपीज का price increase देखने को मिलेगा जो कश्मस थार SUV को 8 January से book कर रहे हैं उनके लिए ये कीमत लागू होने वाली है जिन कश्मस ने थार को 8 January से पहले book किया था उनके लिए ये कीमत बिल्कुल पहले कितर रही रहने वाली है लाँच होने के बाद ये पहली बार है जब थार SUV की कीमत बहाई गई हो महिंदरा ने थार SUV को 9.8 लाग रुपीज में लाँच किया था ये एक सरियन बंद होने के बाद महिंदरा थार की starting price 11.90 लाग रुपीज हो गई थी अब ये कीमत बढ़ने के बाद महिंदरा थार की starting price 12.10 लाग रुपीज हो गई है महिंदरा थार का top model अब 14.15 लाग रुपीज की price tag के साथ आएगा पहले थार SUV के top model ली कीमत 13.75 लाग रुपीज थी price को increase करने के साथ महिंदरा थार के variant में किसी भी तरह का change नहीं किया है थार SUV को अब तक 20,000 से भी ज़्यदा bookings मिल चुकी है महिंदरा थार SUV के प्रोफशन को अपने plant में बढ़ा दिया है थार SUV की कीमत बहाने के साथ महिंदरा में अपने सारे models ली कीमत को 1.9% से बढ़ाया है तो थार SUV की new price के बारे में आपके क्या thoughts हैं ये हमें comment गरके ज़रूर बताएं और दोस्तों ऐसे ही auto update के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें